दोस्तों, आज की टॉप खबरों में आपका स्वागत है। मैं नवेद आलम। आज हो चुका है सोमवार 21 अक्टूबर 2024। आइए देखते हैं देश भर की फटाफट अंदाज में टॉप खबरें। आज की पहली बड़ी खबर से करेंगे शुरुआत। राजस्थान के धौलपुर में दर्दनाक सड़क हादसा, बारह लोगों की गई जान। तेज रफ्तार बस ने टेंपू को मारी टक्कर, शादी समारोह से लौट रहा था परिवार। अगली खबर, कानपुर के कुलगांव स्थित रॉस लेदर गुड्स फैक्ट्री में लगी भीषण आग। आग से आसपास के क्षेत्र में मची अफरा तफरी। दमकल की दो गाड़ियां मौके पर पहुंची, कड़ी मशक्कत के बाद आग पर पाया काबू। अगली खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पांच राज्यों के साथ एयरपोर्ट से जुड़े इकसठ सौ करोड़ रुपए के अलग अलग प्रोजेक्ट का किया उद्घाटन। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर, मध्य प्रदेश के रीवा और छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में नए एयरपोर्ट का उद्घाटन भी है शामिल। अगली खबर, Bihar में चार विधानसभा सीटों पर उपचुनाव, चार सीटों में तीन सीटों पर लड़ेगी राजद, तरारी विधानसभा से माले को टिकट। वहीं एनडीए में दो सीट बीजेपी के पास, मांझी की बहू भी चुनाव मैदान में। अगली खबर, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव, कांग्रेस महाराष्ट्र में आज पहली लिस्ट कर सकती है जारी। मुंबई में देर रात तक चली मीटिंग, सपा ने महाविकास अघाड़ी से बारह सीटें मांगी। अगली खबर, महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने भी प्रत्याशियों की पहली लिस्ट कर दी जारी, जिसमें निन्यानबे नाम शामिल। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस नागपुर दक्षिण पश्चिम से लड़ेंगे चुनाव। अगली खबर, कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा 23 अक्टूबर को वायनाड लोकसभा सीट से करेंगी नामांकन दाखिल। इस दौरान राहुल गांधी भी रहेंगे मौजूद। नामांकन के बाद प्रियंका निकालेगी रोड। अगली खबर, पश्चिम बंगाल विधानसभा की छह सीटों पर उपचुनाव के लिए टीएमसी ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी। वहीं पंजाब में आम आदमी पार्टी ने उपचुनाव के लिए उम्मीदवार घोषित किए, तेरह नवंबर को होगी वोटिंग। अगली खबर, Bihar में डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी के आवास पर एनडीए की बैठक, उपचुनाव को लेकर मंथन। डॉक्टर दिलीप कुमार जायसवाल बोले, एकजुट होकर मजबूती से लड़ेंगे, चारों सीट जीतेंगे। अगली खबर, सिक्किम की महिला के शरीर में बारह साल से है कैंची, पति बोला डॉक्टरों ने 2012 में ऑपरेशन के दौरान छोड़ी, तब से पत्नी के पेट में हो रहा है दर्द। सिक्किम की एक 45 साल की महिला के एब्डोमेन से 12 साल पहले छोड़ी गई कैंची को निकाला गया। उनके पति ने बताया कि महिला ने 2012 में सिक्किम की राजधानी गैंगटोक में एक अस्पताल में सर्जरी कराई थी। इसके बाद महिला अपेंडिक्स का दर्द खत्म हो गया। हालांकि कुछ दिनों बाद उन्हें फिर से पेट में दर्द होने लगा। कई डॉक्टरों को दिखाने के बाद भी दर्द नहीं कम हुआ तो फिर 12 साल बाद तक इस परेशानी को जूझती रही।
8 अक्टूबर को जब फिर से वह अस्पताल गए, वहां पर एक्सरे के दौरान पता चला कि पत्नी के एब्डोमेन में सर्जरी कैंची है। ये 2012 में हुए ऑपरेशन के दौरान छोड़ी गई थी। हर रोज टॉप खबर पाने के लिए सबसे पहले आप the message news YouTube channel में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। फेसबुक में हमें देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लें। ऊपर में फॉलो का निशान है, अगर आप फॉलो करेंगे तो हर अपडेट आपको सही समय पर मिलेगा। चलिए दोस्तों, आज बस इतना ही तक दीजिए इजाज़त, फिर मिलेंगे टॉप खबरों के साथ। जय हिंद।